चिल्ड्रन आज हम चैप्टर एट सेफ्टी फ़र्स्ट इस चैप्टर को पढ़ाने जा रहे हैं। इसका पार्ट वन देंगे, हाफ़ चैप्टर पढ़ाएँगे। इसके बाद नेक्स्ट वीक जो है हम पार्ट टू इसका आपको पढ़ाएँगे। तो सबसे पहले हम आते हैं सेफ्टी फ़र्स्ट। सेफ्टी का मतलब होता है सुरक्षा। सुरक्षा सबसे पहले कैसे ज़रूरी होती है? तो हम आपको इस चैप्टर में जो है आपका देखिए यहाँ पे कुछ फिगर बना हुआ है। We will learn about how can we keep our self safe. तो put cross against the things you should not play with. सिर्फ़ उसमें आपको क्रॉस लगाना है जिसके साथ आपको खेलना नहीं चाहिए, खेलना नहीं चाहिए। शुड नॉट प्ले, खेल नहीं सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ दिखाया गया है, खे क्या बोल रहा है, put a cross against the things you should not play, जिसके साथ आपको खेलना एकदम नहीं चाहिए। जैसे इसके साथ नहीं आपको खेलना चाहिए, बोर्ड के साथ नहीं खेलना चाहिए, सीजर के साथ नहीं खेलना, डॉल के साथ आप खेल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका बैट बॉल के साथ खेल सकते हैं। फ़र्स्ट एड बॉक्स के साथ भी नहीं खेलना चाहिए, क्योंकि फ़र्स्ट एड बॉक्स के साथ भी आपको नहीं खेलना चाहिए, गैस के साथ नहीं खेलना चाहिए, रोड पे नहीं खेलना चाहिए। तो ये आपको आगे जब चैप्टर आएगा तो इससे आपको क्लियर हो जाएगा। इसको आपको बुक में फिलअप करना है। देन नेक्स्ट पेज है, accident can happen any time and at any place. Accident जो है वो uh, कभी भी हो सकता है और किसी भी जगह पे हो सकता है। They may cause injury and pain. इससे हमको चोट भी लगती है और दर्द भी होता है। So we all should follow the safety rules. इसलिए हम सबको सेफ्टी रूल्स को फॉलो करना चाहिए। That can save us from accident, जिससे हम होने वाले एक्सीडेंट से बच सके। If we follow the safety rules everywhere it can keep away from injury and pain. अगर हम सेफ्टी रूल को फॉलो करेंगे, सब जगह पे सेफ्टी रूल को फॉलो करेंगे तो हम क्या होगा, इंजरी और पेन से दूर रह सकते हैं। माने हमको चोट भी नहीं लगेगी और हमको दर्द भी नहीं होगा। Let us study about some safety rules that we must follow. तो हमको कौन कौन से सेफ्टी रूल्स को फॉलो करना चाहिए। अब देखिए एक्सीडेंट कहीं भी हो सकता है, तो सेफ्टी रूल्स भी जो होते हैं अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरह के नियम बनाए गए सेफ्टी रूल्स के। तो हम आते हैं देन ऑन द रोड. सबसे पहले हम जब रोड पे चलते हैं तो क्या क्या सेफ्टी रूल्स को फॉलो करना चाहिए। ऑन द रोड, सबसे पहले रोड पे टू अवॉइड रोड एक्सीडेंट, हमको रोड एक्सीडेंट से माने रोड पे एक्सीडेंट होने से रोकने के लिए we must be alert and careful on the road. कभी भी इधर उधर ध्यान लगा के रोड पे नहीं चलना चाहिए, अलर्ट रहना चाहिए, ध्यान से चलना चाहिए, केयरफुल होके चलना चाहिए, alert and careful on the road always. सबसे पहला पॉइंट है इसमें, always walk on the footpath. अगर बड़े शहरों में है तो वहाँ फुटपाथ होती है, तो वहाँ पे फुटपाथ पे चलना चाहिए। If there is no footpath, जहाँ पे फुटपाथ नहीं है, walk on the safe side of the road. तो रोड के सेफ माने रोड के किनारे किनारे जगह होती है, वो होता है सेफ साइड। तो walk on the safe side of the road, तो रोड के सेफ साइड में चलना चाहिए। ओके, देन नेक्स्ट है use the zebra crossing while cross a road. बड़े बड़े शहरों में जब बहुत ज़्यादा गाड़ी चलती है तो वहाँ जेब्रा क्रॉसिंग बनाता है, तो वहाँ पे कहा गया है जब रोड पार करते हैं तो जेब्रा क्रॉसिंग से ही पार करना चाहिए। ठीक है, देन नेक्स्ट है cross the road through subway if there is one. अगर बड़े बड़े शहरों में सबवे होता है, अब आप पूछेंगे सबवे क्या होता है, ज़मीन के अंदर से अंडरग्राउंड रोड बना होता है, उसमें गाड़ियाँ नहीं चलती, सिर्फ पैदल वालों को रोड क्रॉस करने के लिए होता है, गुफा जैसा बना होता है। ठीक है, तो उन लोगों को यहाँ पे देखिए आपको फिगर में दिया गया है, सबवे इस तरीके का होता है, गेट लगा होता है और अंदर अंदर रोड पार करने का जगह होता है, डाउन में जाता है वो। तो cross the road through subway if there is one, अगर सबवे है वहाँ पे तो हमको सबवे से क्रॉस करना चाहिए रोड को। देन नेक्स्ट है look to your left then look to your right, now look to your left again and cross the road. जब आप रोड क्रॉस कर रहे होते हैं तो गाड़ी आती जाती है, तो सबसे पहले लेफ्ट में देखेंगे, सबसे पहले हम लेफ्ट में देखेंगे, then look to your right, फिर राइट की तरफ देखेंगे, फिर जब आप क्रॉस करने जा रहे हैं तो फिर आप फिर लेफ्ट को देखेंगे दोबारा से, तब उसके बाद आप रोड को क्रॉस करेंगे। तो इस तरीके से रोड को क्रॉस करना चाहिए carefully. Do not run on the road. सबसे सबसे ज़्यादा बच्चे देखते हैं, ज़्यादा कोई गेम खेलते हैं या बॉल चली जाती है तो तुरंत रोड पे दौड़ लगा देते हैं। नहीं, do not run on the road, तो कभी भी रोड पे दौड़ना नहीं चाहिए। डू नॉट प्ले और और नियर द रोड, कभी भी रोड पे या फिर रोड के आसपास खेलना नहीं चाहिए। ठीक है, इससे क्या होता है, बॉल वगैरह चली जाती है या फिर कुछ ज़रूरत पड़ता है तो बच्चे तुरंत दौड़ लगा देते हैं। इसलिए रोड के ऊपर तो खेलना ही नहीं चाहिए, रोड के आसपास भी नहीं खेलना चाहिए। Always follow the traffic signal, जहाँ पे ट्रैफिक सिग्नल का नियम है वहाँ पे हमेशा ट्रैफिक सिग्नल को फॉलो करना चाहिए। या अब ट्रैफिक सिग्नल क्या होता है, ट्रैफिक सिग्नल कितने प्रकार के होते हैं ये यहाँ बताया गया। Red light depict stop, red light से क्या शो होता है, स्टॉप होता है। येलो से क्या होता है, light depicts ready to go. Stop का मतलब हो गया रेड लाइट हमको रोकने के लिए कहता है। येलो लाइट जो है वो रेडी टू गो, माने आप चलने के लिए तैयार हो जाइए। ग्रीन लाइट क्या कहता है, लाइट डेपिक्ट्स गो, और ग्रीन लाइट बोलता है आप चलिए, यानी चलने के लिए बोलता है। You must only cross the road when the pedestrian light is green. अगर आपको रोड क्रॉस करना है when the pedestrian light is green. तो जब लाइट ग्रीन हो जाती है, पेडेस्ट्रियन लाइट ग्रीन हो जाती है, तभी चलना चाहिए। वहाँ पे दो तरह की लाइट होती है, एक गाड़ी के लिए होती है, एक पेडेस्ट्रियन के लिए होती है। तो जब रेड लाइट हो जाती है रोड की, तो सारी गाड़ियाँ जो आने जाने वाली है वो रुक जाती है और पेडेस्ट्रियन लाइट जो होती है वो ग्रीन हो जाती है, तब रोड को क्रॉस किया जाता है, यानी जेब्रा क्रॉसिंग में क्रॉस किया जाता है। ओके, तो cross the road always hold hand only when the of your elder while light is green crossing the road. तो रोड को तभी क्रॉस करना चाहिए। अब आप छोटे बच्चे हैं तो आप हमेशा जो है बड़ों के हाथ पकड़ के ही रोड क्रॉस करना चाहिए। Only when of your elder while light is green crossing the road. तो जब ग्रीन लाइट हो जाती है पेडेस्ट्रियन लाइट, तो तब हमको क्रॉस करना चाहिए। ओके, देन इन व्हीकल्स, अब गाड़ियों के क्या नियम हैं? गाड़ी में बैठने के बाद, माने आप जब गाड़ी में जैसे बस है या कार है तो उसमें क्या क्या करना चाहिए, क्या क्या आपको क्या सेफ्टी रूल फॉलो करना चाहिए। तो never try to catch moving bus, कभी भी चलती हुई बस को पकड़ना नहीं चाहिए, माने चढ़ना नहीं चाहिए। Make a queue to board a bus, जब भी आपको गाड़ी में चढ़ना है तो एक क्यू बना के चढ़ना चाहिए, क्यू बना के चढ़ना चाहिए। Do not travel on the foot board of a bus, कभी भी जो उन लोगों का सीढ़ी बना होता है, फुट फुट बोर्ड का मतलब हो गया बस की जो सीढ़ी बनी हो, होती है उसके ऊपर चढ़ के खड़े होके कभी भी ट्रैवल नहीं करना चाहिए। झटका लगने से आप हो सकता है नीचे गिर जाएं। जो दरवाज़ा बना होता है, फुट फुट बोर्ड होता है जिससे आप चढ़ते हैं, तो उस पर कभी भी खड़े होके ट्रैवल नहीं करना चाहिए। Stay seated while the bus is moving, आराम से बैठ जाना चाहिए जब बस चलती है तो। Do not take your head or hand out of the window of moving bus or a car. चलती हुई गाड़ी, बस या कार जो भी है उसे हाथ, सर विंडो से नहीं निकालना चाहिए, खिड़कियों से बाहर नहीं निकालना चाहिए, उससे भी एक्सीडेंट हो सकता है। Do not disturb the driver while he is driving. और ये लास्ट पॉइंट है कि कभी भी गाड़ी में जब आप ट्रैवल करते हैं, जैसे बच्चे खास करके जब बस में ट्रैवल करते हैं तो ड्राइवर के बगल में बैठ जाते हैं और उनको बार बार आवाज़ दे दे के कि भैया जी ये, भैया जी वो करके उनको डिस्टर्ब करते हैं। तो इसलिए ड्राइवर को कभी भी ड्राइविंग करते समय डिस्टर्ब नहीं करते हैं, तो क्या होगा, उसका ध्यान इधर उधर जाएगा और रोड पे एक्सीडेंट हो जाएगा। ओके, थैंक यू। इसका नेक्स्ट पार्ट हम नेक्स्ट वीक देंगे। Okay, bye, thank you.